तो यारो अगर मैं आपसे पूछू कि मार्वल का प्रजेंट टाइम में सबसे पावरफुल करेक्टर कौन है तो आपका जवाब थौर या वांडा हो सकता है बट ऐसा नहीं है क्योंकि लोकी सीजन 2 के बाद लोकी बन गया टाइम आफ गौड लोकी के पास हर वो पावर्स है जो ही हू रिमेंस के पास थी साथ ही लोकी ने टाइम स्लिफिंग को भी कंट्रोल करना सीखा वो समय को रोक सकता है पूरी टाइम लाइन को कंट्रोल करना छोटी सी बात नहीं जो की लोकी को सबसे पावरफुल बनाती है